अमेरिका की एक दुकान पर पती पत्नी अपने बच्चे के लिए खिलोना खरे दने गए। एक खिलोना था टुकड़ टुकड़ो में। उसे सही में जमानी का खेल था। टुकड़े जम गए तो खिलोना बन जाए। पहले पत्नी ने फिर पती जो गनीत का प्रफेसर था उस रख गया है कि जमता ही नहीं, इससे बच्चे को सीख मिलती है कि ऐसा ही जीवन है, और जीवन की और इसारा देने वाला इसका नाम है जिन्दगी और मन, जो कि डब्बे पर लिखा हुआ है, यह एक सीख है जो बच्चा सुरुवात से समझने लग जाए कि जिन्दगी में कई जीवन इतना कठीन होता नहीं है, जितना तुम उसे कठीन बना लेते हो, खुद को उन बाते में उलजा कर जिनसे तुम न जाने कितनी ही बार उलग चुके हो, लेकिन कोई हल निकलता ही नहीं, और जब मन बिचारों में उलग जाता है, तो तुमारी जिन्दगी का वह समय बरबाद हो जाता है, कि तुम किसी बहतर काम में लगा सकते थे, कुछ सिरजन कर सकते थे, और कुछ नहीं तो मुझ मस्ती में लगा सकते थे, जिससे की मन तरोता जा रह सके, लेकिन नहीं, तुम बार बार वह खिलोना लेकर बैठ जाओगे, सुलजाने के लिए जो अभी तक सुलजा ही नहीं, और नहीं कभी सुलज पानी के संभावना है, मन को विचारों में जितना उलजा रखोगे, मन उतना उलजा और भारी रहेगा, साथ ही जिन्दगी भी, मन को विचारों से जितना हलका रखोगे, मन उतना सुलजा और हलका और जिन्दगी भी हलकी आचारे रजनिस जी ओसो जी द्वारा रचित